नमस्ति दोस्तों आपको फिर से सौबस है ट्राइट नाव गाई सुदर्शन काप्रा आज हम इस वीडियो में सिखेंगे पेंट हम यह से चालू कर सकते हैं पेंट सर्ज करके अब पेंट में जो है मतलब हम एक बेशिक टूल है पेंटिंग करने के लिए हम जैसे काज़्पेंअ अपने बूक में जैसे पेंटिंग करते वैसे ही आप लैप्टॉप या टेस्ट लैप्टॉप या कम्पूटर में ही पेंट कर सकते हैं अब इसमें का पहला उप्शन है फाइल में आप न्यूज ओपन से हो जैसे कि मैंने अभी नोटपेड के जो उडियो था उसमें बता यही था वह इसा ही से मैं प्रिंट यहां से प्रिंट कर सकते हैं से वैज मतलब इतनी फाइल में इसे हो कर सकते हैं पी एंजी जेपीजी बीम पीजी आए अब और अगर आपने कुछ वर्ड कॉपी किये थे वो पेस्ट करने आपको तो अगर मैंने यहां पे कॉपी नहीं किया है इसलिए नहीं आ रहा हूं अगर आप कॉपी करते हो तो पेस्ट कर सकते हैं यहां से उसके लिए आपको कॉपी करने के लिए अगर पेंट में से करना है तो आपको यह Select option बहुत अच्छा रहेंगा, यहां से आप Select कर सकते, उसके बाद में Cut, Cut मतलब जो हो है, वो पूरा यहां से गायप हो जाएंगा, Copy मतलब उसकी Copy दूसरी जगह पे हो जाएंगी, और वो Cut और Copy, अगर मैंने यह Copy किया, उसके बाद में यह पेस्ट करना है मुझे, यह देखिए, सेम आगाया, उसके बाद में मैंने यह Cut किया, उसके बाद में वापिस पेस्ट किया, देख सकते हैं, इस Select में भी Option है, अगर आपने जो Select किया है, वो Delete करना है, तो यह आएसे Delete Option है, उसके बाद में है, अगर आपने यह Select करते हो, तो वो Crop भी कर सकते हो, आप यह से, यह हो गया Crop, उसके बाद में Resize, आगर आपको यह Page की Size बदल लिए, तो आप यह से Resize Option से, Pixels या Percentage में, जो भी आपको चाहिए, उसके इसाब से Resize कर सकते हो, उसके बाद में Pencil, हम जो Daily Use करते हैं Pencil, वो ऐसे Pencil है, खाली, Laptop ए, Computer में है, उसके बाद में है, Feel, मतलब जो हम Color देते हैं न, वो यह आज से Color Select करना, और उसमें Feel करना, यह वो तीज़ी है, उसके बाद में Text, अगर हमको Text Insert करनी है, तो यह है Text, आप यहार पर कुछ भी Type कर सकते हैं, उसमें भी अगर आपने, आपको यह Select करना है, आप उसका Color Change कर सकते हो, उसका font size, style, और font change कर सकते हो, उसमें भी opaque, transparent, यह ऐसे बहुत सारे pictures है, अगर आपको यह आपर कुछ Color नहीं मिल रहे हैं, तो आप Edit Colors करके, इसमें से Select करके, Air कर सकते हो, अब यह हो गया Text Box, उसके बाद में Erase है, अगर आपको यह गलत होगा यह चीज, यह Erase करना है, अगर आपको इसे बढ़ा करना है, तो Ctrl दाबा के, प्लस का जो sign रहता है, उसे प्रेस कीजिए, यह बढ़ा हो जाएगा, आप इससे Erase कर सकते हैं, उसके बाद में Color Drop, अगर आपको यह Color यहापे डोडने की ज़रत नहीं पढ़नी होंगी, तो आप यह से Color Drop कर सकते हैं, यह से आपको Color मतलब Drop किया जाएगा, वो Color आप फील में जाके, फील कर सकते हैं, उसके बाद में Magnify, अगर आपको यह बहुत नज्जिक से देखना है, क्या है दिखा है नहीं दे रहा है, तो आप लेप क्लिक कर करके, जूम कर सकते हैं, और राइट क्लिक से में वापीज जैसा थाओ ऐसा कर सकते हैं, उसके बाद में Brushes, यहाँ पे आलग आलग ताइप से Brushes के भी, जो हम डेली यूज़ करते हैं, वो ऐसे ही आलग आलग ताइप से, उसके बाद में यहाँ पे रहता है Shapes, Shapes में यहाँ पे बहुत सार शेप से, आप इसमें से कौन सा भी लेके, ड्रॉ किया, यहाँ पे Color वो जो Brush की Style से, उसके ही साब से आप यहाँ से Outline चेंज कर सकते हो, उसके बाद में Feel, फील से आप जो Color मतलब जिस टाइप में Feel करना चाहते हो, दिए देखिए, आप यहाँ से Feel कर सकते हो, उसके बाद में Size, अगर आपको यह Outline जो है, वो और बड़ी चाहिए, तो यहाँ से आ रहता है, वो Main Color रहता है, मतलब यह Main Color, और Color To जो रहता है, अगर आप यहाँ पर रैट क्लिक करते हो, तो यह Color To आ जाएगा, अब देखिए, रैट क्लिक किया, तो Color To आ गया, यहाँ से आप Edit Color कर सकते हैं, यहाँ से बताया था, उसके बाद में View, वीव में आप जूम कर सकत हो, जूम आउट और जो 100% Recounted रहता है, वो टारेक्ट यहाँ से कर सकते हो, उसके बाद में Rulers, जो आपको Measurement लेने को काम में आती है, वो यहाँ से आप View में जाके चेक कर सकते हो, उसके बाद में Green Lines, Green Lines भी आपको बहुत हिल्फुल रहता है, उसके बाद में Status Bar, Status Bar भी बहुत हिल्फुल रहता है, यह जो नीचे का रहता है, वो Status Bar भी रहता है, उसके बाद में Full Screen, Full Screen मतलब यह पूरा Full Screen में चला जाएगा, आपको अगर यह exit होना है, तो यह skip करके आप exit हो सकते हैं, यह आपको जो Status Bar में आपको Image की Size पिक्सेल में दिखाता है, यह हो गया Paint, आ आपको अगर exit करना है, यह save करना है, तो आप यहाँ से कर सकते हो, और exit किया तो भी चले के,